मुरार या कमल ककड़ी की सब्ज़ी आपने कई तरीके से खाई होगी और कई तरीके से बनती भी है, लेकिन मेरे घर में जो सबसे ज़्यादा तरीके से बनती है वो उसकी रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करती हूँ।
नमस्ते दोस्तों, मैं हूं नीलम, स्वागत है आपका मेरी किचन में। आज हम बनाने जा रहे हैं कमल ककड़ी। चलिए फिर आज की ये रेसिपी शुरू करते हैं।
कमल ककड़ी बना की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने 300 ग्राम कमल ककड़ी ली है, उसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है पानी से। फिर इसको छिलने की मदद से मैं इसको छील लेती हूँ, ये आराम से छिल जाती है। देखिए मेरी छिल गई। अब इसके साइड साइड में कट कर देती हूँ। अब इसको मैं छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेती हूँ सर्कल। आप, मैं इसको चाकू से काट रही हूँ, आप हंसिया फरसिया आपको जिससे भी आसानी पड़े आप उससे काट सकते हैं। ऐसे ही मैं बाकी सारी कमल ककड़ियों को छील के और कट कर लेती हूँ। ये मेरी तीन सौ ग्राम कमल ककड़ी हैं, जिसको मैंने छील के और वो सब करने के बाद ढाई सौ ग्राम बचे होंगे। मेरी सारी कमल ककड़ी कट चुकी हैं। मैंने पचास ग्राम दाल ली है, एक मुट्ठी के लगभग, आप कम भी कर सकते हो। अब मैं इस कमल ककड़ी को थोड़ा सा उबाल लेती हूँ। उबालने से क्या होगा, एक तो गंदगी भी हो जाएगी और ये सॉफ्ट भी हो जाएंगे, गंदगी हट जाएगी इसकी। इसमें थोड़ा सा मैंने पानी डाला है और इसको उबालने के लिए रख देती हूँ, थोड़ा सा नमक डाल के। और इसमें तीन चार सीटी मैं लगा देती हूँ। तब तक मैं इसकी प्यूरी की तैयारी करती हूँ। मुझे इसमें से प्याज और मिर्ची ही मैं पीसूँगी। मैंने चार हरी मिर्ची ली है, इसको मैं पीस लेती हूँ। टमाटर को मैंने प्यूरी नहीं बनाई, छोटे छोटे से कट कर लिए हैं। अब एक कढ़ाई में मैंने ऑयल लिया है, ऑयल गर्म हो गया है। इसमें मैंने तेज़पत्ता, छोटी इलायची और जीरा डाल दिए हैं। थोड़े से इसको मैं भून लेती हूँ। फिर इसमें मैं लहसुन का पेस्ट डालती हूँ और थोड़ा सा अदरक का पेस्ट डाल के थोड़ी देर इसको भून लेती हूँ। मेरे अदरक लहसुन दोनों भुन चुके हैं। अब इसमें जो मैंने प्याज और मिर्ची पीसी थी उसका पेस्ट मैं डाल देती हूँ। इसको चलाते हुए मैंने थोड़ा सा पका लिया है। मेरी प्याज भुन चुकी है। अब इसमें मैंने थोड़ा धनिया पाउडर, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर डाला है मैंने। तो इसको मैं चलाते हुए थोड़ा पका लेती हूँ। तो इसमें थोड़ा सा पानी मैंने डाला है, पानी थोड़ा थोड़ा डालूँगी जिससे कि ये मसाला अच्छे से भुन जाए और तली में लगे ना।
अब जो मैंने वो दाल थी ना, दाल को आधा घंटे भिगो के रख दिया था तो अब उसका मैं पानी हटा देती हूँ और दाल को इसमें डाल देती हूँ मसाले में। मसाले में जब दाल डालूँगी तो इसको थोड़ी देर मैं भूंजूँगी, तो थोड़ा सा मैं चला लेती हूँ। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल दूँगी जिससे कि ये मसाला चिपके ना और मसाला और दाल दोनों अच्छे से भुन जाएँ। इसको मैं बीच बीच में चलाती जाऊँगी। अब ये दोनों अच्छे से भूंज रहे हैं। अच्छा, ये जब भुन जाएंगे तो इसमें हल्का सा ऑयल छोड़ देंगे। ये देखो, ऑयल छो-, छोड़ दिया है इसने, तल दाल और मसाले ने। देखिए, इसको मैं चलाऊंगी क्योंकि जितना अच्छे से ये मसाला भुंजेगा इसका टेस्ट उतना ही अच्छा। कोई भी सब्जी हो, मसाला जितना अच्छा भुंजेगा टेस्ट भी उतना अच्छा आएगा। अच्छा, इसके जो फ्लेम है वो मैं स्लो करके ही भूंजूंगी सारे मसाले। अब जो मैंने टमाटर कट करके डाले रखे थे उसको मैं डाल देती हूँ। आप चाहो तो टोमेटो प्यूरी डाल सकते हो, जो आपको डालना हो। आप मुझे थोड़ा ना कट करके जब बीच बीच में आते हैं तो अच्छा लगता है। मैंने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है। नमक से क्या होगा, टमाटर गल जाएंगे और अच्छे से पक जाएंगे वो। मैं टमाटर को तब तक पकाऊंगी जब तक वो अच्छे से गल ना जाए और ऑयल ना मसाला छोड़ दें। मैं टमाटर पक चुके हैं, जो मैंने उबाल के रखी थी कमल ककड़ी उसको मैं डाल देती हूँ। मैंने ऐसे ही डाला है। अगर आप, आपको और भी इसका टेस्ट बढ़ाना है तो आप एक ऐसा भी कर सकते हो, इसमें उबालने के बाद थोड़ा हल्दी नमक डाल के शैलो फ्राई कर लीजिए, फिर उसके बाद ऐसे ही डाल दीजिए। मुझे आज ऐसे ही करना था तो मैंने ऐसे ही डाल दिया। टेस्ट दोनों का अच्छा आता है। मैंने एक गिलास पानी डाला है क्योंकि पानी इसमें ज़्यादा नहीं लगेगा। कमल ककड़ी पहले से ही उबली हुई, इसकी तली जो रहती है ग्रेवी वो ज़्यादा पतली नहीं अच्छी लगती है मुझे। आप अपने हिसाब से। अब इसको मैं ढक्कन ढक के दस मिनट के लिए स्लो फ्लेम में पकने देती हूँ। ये देखिए सब्ज़ी हमारी पक चुकी है, ऑयल छोड़ दिया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल देती हूँ। फिर गरम मसाला डाल के एक मिनट पका लेती हूँ। और देखिए चेक ये दाल हमारी पक चुकी है, बिल्कुल गलानी नहीं है और कच्ची भी नहीं रहनी चाहिए। ये देखिए हमारी कमल ककड़ी रेडी हो चुकी है। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको अगर ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।